हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो मैं चैनल सुदेश नागर व्लोग्स आप सार्जू के बारे में अभी सुना है कि उनका जो चैनल है है कर लिया है और उनका चैनल बिल्कुल भी सर्च में नहीं आ रहा है तो उसकी वज़े से वह बहुत जादा परेशान है तो उनके दो चैन अगर तीन दिन से रिसर्च में नहीं आ रहा है जिसकी वज़े से वह बहुत जादा परेशान है और यह बात अभी रुची मैम ने बताई है कि चैनल को हैक कर लिया है अभी वह चारपास दिन और देखेंगी कि उन्होंने यूटूब को इमेल भी क्या है कि यह बार इमेल क अभी बात हो रही है तो अगर चारपास दिन के बाद अगर कोई रिस्पॉंस नहीं होता है तो फिर वह नया अपना चैनल बनाएंगी और उन्होंने यूटूब को कही वार इमेल किया है लेकिन अभी बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा है और अभी बात हो रही है आप सब्सक्राइबर है उनकी रेगुलर वीडियो देखते हैं तो आप लोग वी उनको सपोर्ट कीजिए और उनके जितनी सब्सक्राइबर है सब तक यह बात पहुचा दीजिए कि उनका चैनल जो है वो गायब हो गया है सर्च लिस्ट में नहीं आ रहा है बाकी चार पास दिन और देखते हैं क्या होगा फिर बाद में वह अपना नहा चैनल ओपन करेंगी बस मुझे भी यही बताना था क्योंकि दूस्टी मैंने भी बताया था क्या आप शेयर कर दीजिए तो बाकि आप जितने भी मतलब आप सार्च को जानते हैं तो वीडियो बनाकर उसको शेयर की बताये लोगों को कि आप सार्च के साथ क्या हुआ है तो यह बार सा उनके सब्सक्राइबर तक पहुचे की तो इसलिए बस मैंने भी यूटूबर उनके हैं करने के लिए यह वीडियो बनाया है तो आप उनके सब्सक्राइबर है तो प्लीज पेशेंस रखें वह जल्दी चार पास दिन में आएंगी वापिस और देखते हैं क्या होगा या तो उनका चैनल वापिस आजाएगा नया चैनल ओपन करेंगी लेकिन बहुत ज़्यादा दुख होता है कि अगर एक इनसान ने अपनी एक देर साल से मेहनत करके वह यहां तक पहुची है एक उन्होंने व चैनल में गायव होता है और मैं उनकी उनकी सब्सक्राइबर हूं तो मुझे भी इस उनके बहुत ज़्यादा दुख हुआ है तो अगर आप उनके सब्सक्राइबर है और मेरी वीडियो आप तक पहुंच रही है तो आपकी जो उनको लेके जो भी जिग्याशा अपने मन में होगी कि आप सार्चु कहां गई मैंने अपनी वीडियो के थुरू आपको बता दिया है कि आप प्लीस चार पास दिन के लिए पेसेंस रखिए और देखते हैं क्या होता है और आज आप सार्चु के साथ भी हो गया है तो उनके साथ भी बाइटेक केर